कुख्यात शूटर gangster संजीव महेश्वरी उर्फ जीवा मारा गया आज। लखनऊ में अदालत के भीतर उसकी हत्या कर दी गई। जीवा कौन है? Mukhtar Ansari से उसका क्या रिश्ता है? ये सवाल बहुतों के मन में कौंध रहा होगा कि इतना हंगामा क्यों है इसके नाम पर। जी हाँ, जीवा के मारे जाने की खबर Mukhtar Ansari के लिए सबसे ज्यादा कष्ट देने वाली खबर समझिए। मुन्ना बजरंगी के बाद मुख्तार का सबसे भरोसेमंद शूटर यही था जीवा। जीवा की कहानी बड़ी विचित्र है। पश्चिमी उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर का रहने वाला ये गरीब परिवार का बच्चा था। इसके मन में हसरत थी कि डॉक्टर बनेंगे। डॉक्टर बनने लायक संसाधन घर में थे नहीं, तो एक अपने ही इलाके के एक झोला छाप डॉक्टर के यहाँ कंपाउंडर कह लीजिए, असिस्टेंट कह लीजिए, के तरह से बैठने लगा ये संजीव, और पुड़िया बांध के देना मरीजों को दवा की, बस। लेकिन इसके भाग्य में तो अपराधी बनना लिखा था। तो एक दिन इसके डॉक्टर जो मालिक थे, डॉक्टर थे, उन्होंने कहा कि भाई फलाने को हमने रुपया उधार दिया था, वो रुपया लौटा नहीं रहा, जरा जाओ देखे आओ, दे तो ले आना। जीवा उस दिन गया और जब लौटा, गया तो था कंपाउंडर के रूप में, जब लौटा तो अपराधी हो चुका था, पैसे ले आया। वहां से जीवा की अपराध यात्रा शुरू हुई और फिर कितना खतरनाक था इसका अंदाजा इससे लगाइए कि उसने दूस-, आ, कुछ दिनों बाद अपने डॉक्टर का ही अपहरण कर लिया और फिरौती ली, फिर छोड़ा। यहां से सिलसिला आगे चलता रहा जीवा का, और सबसे ज्यादा हंगामा मचा तब और उसका नाम प्रकाश में आया तब जब उन्नीस सौ सत्तानवे में, हाँ संभवतः उन्नीस सौ सत्तानवे ही वर्ष था, जब उत्तर प्रदेश के कबीना मंत्री ब्रह्मदत्त द्विवेदी की फर्रुखा, उनके क्षेत्र, गृह क्षेत्र फर्रुखाबाद में चौराहे पर भीड़ भाड़ के बीच गोलियों से भूनकर हत्या कर दी गई। उस हत्या से देश भर में हंगामा मचा और उत्तर प्रदेश में तो कोहराम आ गया। कल्याण सिंह की सरकार थी, हंगामा मच गया।
ब्रह्मदत्त द्विवेदी भाजपा के बड़े नेताओं में शुमार थे। उनकी शवयात्रा में भाजपा की लगभग समूची नेतृत्व श्रृंखला फर्रुखाबाद में पहुंची थी, वाजपेयी जी से लेके आडवाणी जी से लेके मुरली मनोहर जोशी तक। उस हत्याकांड में जीवा का किरदार प्रमुख था, ऐसा प्रमाणित हुआ बाद में। बाद में विधायक बने विजय सिंह पर भी उस हत्याकांड की साजिश रचने का आरोप था और वो भी आ, उनके खिलाफ भी मुकदमा चला। लेकिन जीवा का भौकाल पूरे प्रदेश में मच गया। एक बड़ी हत्या थी। अभी तक जो तमाम गैंगस्टर थे, शूटर थे, वो ऐसा कोई नहीं था जिसने ब्रह्मदत्त के कद के किसी नेता की हत्या कर दी हो। किसी ने दरोगा मारा, किसी ने सिपाही मारा, किसी ने इंजीनियर मारा, किसी ने ग्राम प्रधान पार्षद एमएलए मार दिया, इस टाइप का। अब जीवा सबसे चहेता बन गया अपराध के मठाधीशों का। पूर्वांचल में दो बड़े माफिया थे, थे क्या है, एक Mukhtar Ansari और दूसरा ब्रजेश सिंह। दोनों के बीच में होड़ मच गई कि जीवा को अपने पाले में कौन लाए। लेकिन जीवा इन दोनों में से किसी से सीधे नहीं जुड़ा, उसका तार जुड़ा जाके मुन्ना बजरंगी से। यूं कह लीजिए कि मुन्ना बजरंगी का शागिर्द हो गया जीवा। और आपको याद होगा कि पूर्वांचल में एक घटना घटी थी जिसने वहां की राजनीतिक जगत को हिलाकर रख दिया था। वो थी गाजीपुर में कृष्णानंद राय की हत्या, भाजपा के सिटिंग एमएलए। उस हत्या में मुन्ना बजरंगी के साथ sanjeev jeeva भी था गोली चलाने वाला। 500 राउंड से ज्यादा गोली चली थी कृष्णानंद की हत्या में, और वो ऑपरेशन मुख्तार ने कराया था, ऐसा कहते हैं लोग। बाद में मुन्ना बजरंगी जेल में मारा गया और कृष्णानंद की हत्या के बाद से जीवा का सीधा कनेक्शन जुड़ गया Mukhtar Ansari से, और Mukhtar Ansari का वो सबसे चहेता प्यारा शूटर हो गया।
जीवा जेल में बंद था और जब से योगी सरकार आई तब से जीवा के ऊपर भी शिकंजा कस गया। जीवा की करोड़ों रुपए की संपत्ति शासन ने कुर्क कर ली। उसके तमाम जो संपत्तियां बिखरी हुई थी, जो अवैध अपराध के ढंग से कमाई गई थी, अपराध के बल पर कमाई गई थी, उन सबको शासन ने खुर्द-बुर्द कर दिया। जेल में था, लेकिन जेल में भी बताने वाले बताते हैं कि जी, जीवा पूरा दरबार लगाकर चलता था, रहता था। उसके लिए वो सब तमाम सुविधाएं वहां मुहैया होती थी जो किसी आलीशान घर में व्यक्ति को मिलती हैं। वो जीवा आज मारा गया। आप सोचिए, उत्तर प्रदेश के दो बड़े राजनीतिक हत्याकांड, ब्रह्मदत्त द्विवेदी और कृष्णानंद राय, दोनों में शामिल संजीव उर्फ जीवा आज मारा गया। स्वाभाविक है, अदालत परिसर में कैसे मारा गया, क्यों मारा गया, वो जांच का विषय है, एक किसने मारा, कैसे मारा। लेकिन हां, धरती से अपराध का, अपराधी का बोझ कम हो रहा है। और अतीक की हत्या के बाद उत्तर प्रदेश के लिए ये दूसरी बड़ी घटना है, जीवा को मारा जाना। अपराधी कम हो रहे हैं, कैसे कम हो रहे हैं इस विषय पर मत भिन्नता हो सकती है, विवाद हो सकता है, लेकिन अपराधी कम हो रहे हैं, ये अच्छी बात है। धन्यवाद।